जय हिंद। आज हम पढ़ने वाले हैं राष्ट्रीय गणित दिवस पर आसान शब्दों में भाषण। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि ऐसे ही वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो आइए शुरू करते हैं। गणित एक कहानी की तरह होता है जिसमें रहस्य, रोमांच और रोचकता होती है। अगर आपको सूत्र समझ में आता है तो आपको गणित से प्यार हो जाता है। माननीय अतिथिगण, शिक्षकगण, मित्रगण और मेरे प्यारे भाइयों एवं बहनों, आप सभी को राष्ट्रीय गणित दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज राष्ट्रीय गणित दिवस के उपलक्ष्य में हम सब यहाँ एकत्रित हुए हैं। इस अवसर पर मैं आप लोगों के समक्ष राष्ट्रीय गणित दिवस के प्रति दो शब्द रखने जा रहा हूँ। भारत में राष्ट्रीय गणित दिवस प्रत्येक वर्ष 22 दिसंबर को मनाया जाता है। 22 दिसंबर के दिन ही भारत के महान आधुनिक गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन पैदा हुए थे, जिन्हें आधुनिक काल के महानतम गणितज्ञों में गिना जाता है। यही कारण है कि राष्ट्रीय गणित दिवस के अवसर पर 22 दिसंबर को भारत में विभिन्न प्रकार के सांस्कृतिक और शिक्षा से जुड़े हुए कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। इन कार्यक्रमों के जरिए भारतवासियों को भारत के महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन के जीवन और गणित में उनके योगदानों के बारे में बताया जाता है और उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की जाती है। वैसे तो भारत में कई महान गणितज्ञ पैदा हुए हैं, लेकिन श्रीनिवास रामानुजन को आर्यभट्ट के बाद भारत का सबसे महान गणितज्ञ माना जाता है, जिन्होंने बिना किसी विशेष डिग्री के खुद से ही गणित का अध्ययन किया और बारहवीं फेल होने के बावजूद भी गणित का जादूगर बन गए। गणित के क्षेत्र में उनका योगदान अतुलनीय है। उनके द्वारा गणित के क्षेत्र में बनाए गए अनंत श्रृंखला, संख्या सिद्धांत, गणितीय विश्लेषण इत्यादि का अध्ययन मैथमेटिक्स की पढ़ाई करने वाले प्रत्येक छात्र को करना पड़ता है, क्योंकि इसके माध्यम से ही आप मैथमेटिक्स का कोर्स पूरा कर पाएंगे। यही वजह है कि 2012 में पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने उनकी 125वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में गणित दिवस मनाने की घोषणा की।
तब से ही राष्ट्रीय गणित दिवस मनाने की परंपरा शुरू हुई, जो आज तक कायम है, आने वाले भविष्य में भी कायम रहेगी। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य देश में विद्यार्थियों तथा युवाओं को गणित पढ़ने के लिए प्रेरित करना है। राष्ट्रीय गणित दिवस हर साल एक अलग थीम विषय के साथ मनाया जाता है। श्रीनिवास रामानुजन अयंगर एक महान भारतीय गणितज्ञ थे। इन्होंने अपने प्रतिभा और लगन से न केवल गणित के क्षेत्र में अद्भुत आविष्कार किए, वरन भारत को अतुलनीय गौरव भी प्रदान किया। आज वह हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनके विचार आज भी पूरी दुनिया के लिए प्रेरणा स्रोत हैं। ऐसे महान आत्मा को मेरा कोटि कोटि नमन। इन्हीं सब बातों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।